हेलो एवरीवन, मैं Sanchita Jain Magnet Brains Hindi medium channel पर आप सभी का स्वागत करती हूं। मैग्नेट ब्रेन्स प्रोवाइड कराता है आपको क्लास सेवन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सारे कोर्सेज। हम प्रोवाइड कराते हैं आपको क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री। जी हाँ, तो आइए और जुड़िए मैग्नेट ब्रेन्स के साथ। तो आज के सेशन में मैं बताने वाली हूँ आपको class 10th की सामाजिक विज्ञान में पॉलिटिकल साइंस यानी कि राजनीति विज्ञान के एक चैप्टर का क्विक रिवीजन, जो कि चैप्टर का नाम क्या है, जाति, धर्म और लैंगिक मसले। जी हाँ, ये चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ा दिया जा चुका है। इसके चैप्टर को दो तीन पार्ट्स में पढ़ाया गया, उसके बाद NCERT solutions, multiple choice question, most important question और one shot revision भी बताया गया है, जिसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां पे आप क्लिक करेंगे, पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से पढ़ सकते हैं। आज मैं बताने वाली हूं जाति, धर्म और लैंगिक मसले, जो कि अपनी class 10th की एसएसटी में पॉलिटिकल साइंस का एक चैप्टर है, उसका 15 मिनट वाला, जी हाँ मात्र 15 मिनट वाला क्विक रिवीजन। तो फटाफट से आज के इस धमाकेदार सेशन को जल्दी से और फटाफट से लाइक कर दें और ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें और बता दें सारे class 10th के स्टूडेंट्स को कि भाई क्विक रिवीजन पॉलिटी के चैप्टर का आ चुका है। <coughs> चलिए तो शुरू करते हैं। लैंगिक मसले और राजनीति की बात करें, सबसे पहले जाति, धर्म और लैंगिक मसले। तो सबसे पहले हम लैंगिक मसले और राजनीति की बात करें, जिसमें श्रम का लैंगिक विभाजन कैसे किया गया है, काम करने का जेंडर विभाजन या लैंगिक विभाजन कैसे किया गया है। तो लैंगिक विभाजन क्या कहा जाता है, लिंग के आधार पर काम का बंटवारा, यानी कि जेंडर के आधार पर काम का बंटवारा कि मेल ये काम करेंगे, फीमेल ये काम करेंगी, महिलाएं ये काम करेंगी, पुरुष ये काम करेंगे। उसके बाद देखें, जैसे घर के अंदर अधिकतर काम औरतें करती हैं, जैसे कि घर के अंदर अधिकतर काम औरतें करती हैं और पुरुषों द्वारा पुरुषों द्वारा जो है बाहर के कामकाज किए जाते हैं। एक और जहां सार्वजनिक जीवन पर पुरुषों का वर्चस्व रहता है, क्या बात कही गई है, जहां सार्वजनिक जीवन पर पुरुषों का वर्चस्व रहता है, वहीं दूसरी ओर महिलाओं को घर की चार दीवारी में समेट कर रखा जाता है। तो श्रम का लैंगिक विभाजन मेल और फीमेल में, महिलाओं और पुरुषों में किस तरीके से किया गया है कि घर के अंदर के काम चार दीवारी में रहकर औरतों को करना है और सार्वजनिक जीवन के काम और सार्वजनिक जीवन का आनंद कौन लेंगे भाई, पुरुष लेंगे। ये बात हो गई। <coughs> नारीवादी की बात करें अब हम, नारीवादी क्या है? नारीवादी, नारी और नर, महिला और पुरुष, ठीक है, नारी और नर के लिए समान अधिकारियों की मांग करना, समान अधिकारों की मांग करना या नारी सशक्तिकरण की मांग करना क्या कहलाता है, नारीवाद कहलाता है। नारी और नर यानी कि महिला और पुरुषों के लिए एक समान अधिकारों की मांग करना, सबके लिए समान अधिकार है, जितने अधिकार पुरुषों को हो उतने अधिकार महिलाओं को हो, तो उसे क्या कहा जाता है, नारीवादी कहा जाता है, जिसे नारी सशक्तिकरण की मांग या विमेन एम्पावरमेंट की डिमांड के रूप में जाना जाता है। अब नारीवादी आंदोलन की तरफ चलें तो नारीवादी आंदोलन क्या है? <coughs> महिलाओं के राजनीतिक और वैधानिक दर्जे को ऊंचा उठाने, क्या बात कही गई है? महिलाओं के राजनीतिक दर्जे को ऊंचा उठाने और वैधानिक यानी कि कानूनी दर्जे को ऊंचा उठाने, उनके लिए शिक्षा और रोजगार के अवसरों को बढ़ाने की मांग और उनके व्यक्तिगत एवं पारिवारिक जीवन में बराबरी की मांग करने वाले आंदोलन को नारीवादी आंदोलन कहा गया है। अब देखें आगे फटाफट से, महिलाओं का दमन किस तरीके से किया जाता है, महिलाओं का दमन हमें किन रूपों में देखने को मिलता है। पहला देखें अपन साक्षरता की दर, लिटरेसी रेट की हम बात करें, साक्षरता दर की बात करें तो महिलाओं की साक्षरता की दर चौवन प्रतिशत है, जबकि पुरुषों की कितनी है, छिहत्तर प्रतिशत है। महिलाओं की साक्षरता दर हमें कम नजर आ रही है, पुरुषों की साक्षरता दर हमें ज्यादा नजर आ रही है। दूसरी बात देखें, ऊंचा वेतन और ऊंची स्थिति के पद, क्या बात कही गई है? ऊंचा वेतन और ऊंची स्थिति के पद इस क्षेत्र में पुरुष महिलाओं से बहुत आगे हैं। ऊंचा वेतन मिल रहा है, ऊंची स्थिति के पद पुरुषों को मिल रहे हैं, भाई महिलाओं की स्थिति यहाँ पे हमें कमतर नजर आ रही है। फिर देखें असमान लिंगानुपात, ठीक है, जेंडर रेशियो की बात हो रही है, अभी भी प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या कितनी है, 919 है। जेंडर रेशियो या लिंग अनुपात किसे कहा जाता है? प्रति हजार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या को जेंडर रेशियो या लिंग अनुपात कहा जाता है। तो अभी भी प्रति हजार पुरुषों पर मात्र कितनी महिलाएं हमें देखने को मिलती हैं, 919 देखने को मिलती हैं। अब देखें <clears throat> घरेलू और सामाजिक उत्पीड़न, <coughs> महिलाएं जो हैं घरेलू उत्पीड़न का भी शिकार होती हैं, घरेलू हिंसा का भी शिकार होती हैं और सामाजिक उत्पीड़न का भी शिकार होती हैं। जनप्रतिनिधि संस्थाओं में कम भागीदारी अथवा प्रतिनिधित्व, संसद की बात करें या राज्य विधानमंडल की बात करें हम या स्थानीय सरकारों की बात करें तो इन संस्थाओं में कम भागीदारी और कम प्रतिनिधित्व मिलता है महिलाओं को, और महिलाओं में पुरुषों की तुलना में आर्थिक आत्मनिर्भरता जो है हमें कम देखने को मिलती है, क्योंकि घर के काम सिर्फ महिलाओं को सौंपे गए हैं। उसके बाद देखें विधायिका में महिलाओं के प्रतिनिधित्व में सुधार के लिए क्या किया जा सकता है। विधायिका में, हमारी संसद में महिलाओं के प्रतिनिधित्व में सुधार के लिए क्या किया जा सकता है। पहला पॉइंट देखें सबसे पहले तो पहले पॉइंट में बात कही गई है कि विधायिका में महिलाओं के प्रतिनिधित्व में सुधार के लिए महिलाओं के लिए सीटों का आरक्षण कानूनी रूप से पंचायतों की तरह बाध्यकारी होना चाहिए। जिस तरीके से पंचायत में एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए रिजर्व करी गई हैं, उसी तरीके से विधायिका में भी उसी तरीके से विधायिका में भी महिलाओं के प्रतिनिधित्व में सुधार के लिए महिलाओं की सीटों का आरक्षण कानूनी रूप से जरूरी है। पंचायत में एक तिहाई सीटें, कितनी, एक तिहाई यानी कि 33% सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित हैं और कुछ राज्यों में कुछ राज्यों में 50% सीटें तक आरक्षित हैं। किसमें? पंचायतों में महिलाओं के लिए। और वो राज्य कौन कौन से हैं? बिहार, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश और हिमाचल प्रदेश। अब आगे देखें, भारत सरकार के द्वारा नारी असमानता को दूर करने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रही हूँ। भारत सरकार के द्वारा नारी असमानता को दूर करने के लिए उठाए गए कदम, जैसे कि दहेज को अवैध घोषित करना। क्या बात कही गई? दहेज को अवैध घोषित करना, दहेज को इनवैलिड घोषित करना, पारिवारिक संपत्तियों में स्त्री पुरुष को बराबर हक देना। उसके बाद देखें कन्या भ्रूण हत्या को कानूनन अपराध घोषित करना। उसके बाद देखें समान कार्य के लिए समान पारिश्रमिक या समान कार्य के लिए समान वेतन का प्रावधान करना। उसके बाद देखें नारी शिक्षा पर विशेष जोर देना और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जैसी योजनाओं का इंप्लीमेंटेशन या क्रियान्वयन किया जाना। तो ये सारे प्रयास किसके लिए किए गए हैं? भारत सरकार द्वारा नारी असमानता को दूर करने के लिए ये सारे प्रयास किए गए हैं। <coughs> अब देखें धर्म, सांप्रदायिकता और राजनीति की अब हम बात करें। धर्म, सांप्रदायिकता और राजनीति की बात करें, ठीक है। जाति, धर्म और लैंगिक मसलों की बात हो रही है। लैंगिक मसलों की बात अपन ने कर दी, जेंडर इनइक्वालिटी की बात कर ली। अब हम बात करेंगे धर्म, सांप्रदायिकता और राजनीति की बात करेंगे, Religion, कम्युनिटी और किसकी बात करेंगे अब हम? राजनीति, पॉलिटिक्स की बात करेंगे। तो धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता, ऐसा महात्मा गांधी ने कहा था। पर क्यों कहा था? धर्म को राजनीति से कभी अलग नहीं किया जा सकता, ऐसा कहा था महात्मा गांधी ने। पर क्यों कहा था? तो गांधी जी के अनुसार धर्म हिंदू धर्म या इस्लाम जैसे किसी भी धर्म विशेष से संबंधित नहीं था। गांधी जी के अनुसार जो धर्म है वो धर्म ना तो हिंदू धर्म से संबंधित था, ना इस्लाम धर्म से संबंधित था, ना किसी अलग विशेष धर्म से संबंधित था। लेकिन नैतिक मूल्य, एथिकल वैल्यूज जो सभी धर्मों को सूचित करती हैं, सभी धर्मों में कुछ एथिकल वैल्यूज होती हैं जो कॉमन होती हैं, ठीक है। राजनीति को धर्म से लिए गए नैतिक मूल्यों के द्वारा निर्देशित होना चाहिए। तो गांधी जी का धर्म से मतलब किससे था? नैतिक मूल्यों से था, जो सभी धर्मों में नैतिक मूल्य विद्यमान होते हैं कि हिंसा मत करो, सदा सत्य के रास्ते पर चलो, इस तरीके के जो मूल्य हैं, ईमानदारी, सत्यनिष्ठा, पारदर्शिता, ये सारी चीजें, वही सारी चीजें, वही सारे नैतिक मूल्य जो हैं गांधी जी ने राजनीति में अपनाने के लिए कहे थे। अब देखें सांप्रदायिक राजनीति के विभिन्न रूपों की अब हम बात करें। सांप्रदायिक राजनीति के विभिन्न रूप, कट्टरपंथी विचारधारा वाले लोग, यानी कि जो राजनीतिक दल या जो राजनीति सांप्रदायिकता के आधार पर चल रही हो, तो उसमें आप देखें तो कट्टरपंथी विचारधारा वाले लोग रहते हैं। धार्मिक आधार पर मतों का ध्रुवीकरण कर दिया जाता है।
धर्म के आधार पर लोगों को चुनाव में प्रत्याशी घोषित कर दिया जाता है। सांप्रदायिक हिंसा और खून खराबा की स्थिति उत्पन्न होती है और सांप्रदायिक दिशा में राजनीति की गतिशीलता होती है। और देखें तो सांप्रदायिकता के आधार पर राजनीतिक दलों का अलग-अलग खेमों में बट जाना, अलग-अलग दलों में बट जाना, जैसे आयरलैंड में नेशनलिस्ट और यूनियनिस्ट पार्टी का सांप्रदायिकता के आधार पर बट जाना। तो ये अपन ने देखे सांप्रदायिक राजनीति के विभिन्न स्वरूप। अब देखें आगे, सांप्रदायिकता को दूर करने की विधियों के बारे में जानें। सांप्रदायिकता को दूर करने की विधियां, सांप्रदायिकता को दूर करने की कौन-कौन सी विधियां हैं? सबसे पहली विधि है शिक्षा के द्वारा। <coughs> कौन सी विधि है? शिक्षा के द्वारा। शिक्षा के द्वारा सांप्रदायिकता को कैसे दूर किया जा सकता है? तो शिक्षा के पाठ्यक्रम में सभी धर्मों, सभी धर्म ही अच्छे हैं, सभी धर्म ही अच्छे हैं ये बताया जाए और विद्यार्थियों को सहिष्णुता एवं सभी धर्मों के प्रति जो है आदर भाव सिखाया जाए। ऐसे बच्चों को जो है हर विद्यालय में शिक्षा दी जाए। दूसरा, दूसरा है भाई सांप्रदायिकता को दूर करने का उपाय प्रचार के द्वारा। प्रचार के द्वारा कैसे? जैसे कि समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन आदि से जनता को धार्मिक सहिष्णुता की शिक्षा दी जानी चाहिए। यहाँ पे एक टर्म आया है, शब्द आया है धार्मिक सहिष्णुता, यानी कि सभी धर्मों के, सभी धर्मों का आदर करने की क्षमता जो है हर व्यक्ति में होना चाहिए। तो समाचार पत्र, रेडियो, टेलीविजन आदि से जनता को धार्मिक सहिष्णुता की शिक्षा दी जाए। तो इस तरीके से शिक्षा द्वारा और प्रचार के द्वारा सांप्रदायिकता को दूर किया जा सकता है। अब देखें धर्मनिरपेक्ष शासन क्या होता है। धर्मनिरपेक्ष शासन क्या होता है? तो भारत का संविधान किसी धर्म को विशेष दर्जा नहीं देता है। भारत के संविधान किसी भी धर्म को, किसी भी विशेष धर्म को विशेष दर्जा नहीं देता है। संविधान की दृष्टि में सभी धर्म समान होते हैं। किसी भी धर्म का पालन करने और प्रचार करने की आजादी होती है धर्मनिरपेक्ष शासन में। और धर्म के आधार पर किए जाने वाले किसी तरह के भेदभाव को अवैध घोषित किया जाता है, गैर कानूनी घोषित किया जाता है धर्मनिरपेक्ष शासन में। और शासन को धार्मिक मामलों में दखल देने का अधिकार, शासन को धार्मिक मामलों में दखल देने का अधिकार है धर्मनिरपेक्ष शासन में। अगर धार्मिक मामले किसी तरीके के दंगे उत्पन्न होते हैं धर्म संप्रदाय को लेकर, तो शासन उसमें दखल दे सकता है। उसके बाद देखें, संविधान में किसी भी तरह के जातिगत भेदभाव का निषेध भी किया गया है। इस तरीके से हमें धर्मनिरपेक्ष शासन का स्वरूप भारतीय संविधान में दिखाई देता है। उसके बाद देखें, जाति और राजनीति की बात करें तो जातिवाद क्या होता है, सबसे पहले ये देख लेते हैं। तो जाति के आधार पर लोगों में भेदभाव करना, उच्च जाति, मध्यम जाति, निम्न जाति, इन जातियों के आधार पर लोगों में भेदभाव करना क्या कहलाता है? जातिवाद कहलाता है। वर्ण व्यवस्था की बात करें, दूसरा शब्द है अपना वर्ण व्यवस्था। तो वर्ण व्यवस्था क्या कहलाती है? विभिन्न जातीय समूहों का समाज में पदानुक्रम। जैसे कि ब्राह्मण, चार अपने वर्ण पढ़े होंगे आपने, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय और शूद्र। इस तरीके के जो है अपन ने कितने वर्ण पढ़े हैं? चार वर्ण पढ़े हैं, ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय और शूद्र। तो विभिन्न जाति समूहों का समाज में जो पदानुक्रम है उसे क्या कहा गया? वर्णक्रम या वर्ण व्यवस्था कहा गया है। अब देखें आधुनिक भारत में जाति और वर्ण व्यवस्था के कारण क्या परिवर्तन हमें दिखाई देते हैं। आधुनिक भारत में जाति और वर्ण व्यवस्था के कारण हमें आर्थिक विकास दिखाई देता है, बड़े पैमाने पर शहरीकरण दिखाई देता है, साक्षरता और शिक्षा का विकास दिखाई देता है, व्यावसायिक गतिशीलता दिखाई देती है और गांव में जमींदारों की स्थिति का कमजोर होना। आधुनिक भारत की बात हो रही है, प्राचीन भारत की बात नहीं हो रही। तो आधुनिक भारत में जाति और वर्ण व्यवस्था के कारण क्या परिवर्तन हुए दिखाई देते हैं। प्राचीन समय में जाति व्यवस्था और वर्ण व्यवस्था जोरों पर थी, लेकिन बदलाव के चलते आधुनिक भारत में जाति और वर्ण व्यवस्था में सुधार हुए और उन्हीं सुधारों के चलते हर एक जाति और हर एक वर्ण में हमें आर्थिक विकास दिखाई देता है, बड़े पैमाने पर शहरीकरण, हर एक व्यक्ति शिक्षित दिखाई देता है, साक्षरता और शिक्षा का विकास दिखाई देता है, व्यावसायिक गतिशीलता दिखाई देती है और गांव में जमींदारों की स्थिति जो है हमें कमजोर दिखाई देती है। चलें अब आगे। राजनीति में जाति की बात करें तो राजनीति जाति व्यवस्था और जाति की पहचान को कैसे प्रभावित करती है इसके बारे में जानते हैं। तो प्रत्येक जाति समूह पड़ोसी जातियों या उपजातियों को अपने भीतर समाहित करके बड़ा बनने का प्रयास करता है, जिन्हें पहले से बाहर रखा गया था। दूसरी बात करें, अन्य जातियों के साथ गठबंधन में प्रवेश करने के लिए जाति समूह की आवश्यकता होती है। उसके बाद देखें, राजनीतिक क्षेत्र में नए तरह के जातियों के समूह जैसे पिछड़े और अगड़े जाति समूह हमें देखने को मिलते हैं। ये बात हो गई राजनीति में जाति की। और आगे देखें, जाति के आधार पर भारत में चुनावी नतीजे तय नहीं किए जा सकते। इसके कारण पूछे गए हैं आपसे, जाति के आधार पर भारत में चुनावी नतीजे तय नहीं किए जा सकते, इसके क्या कारण है, तो इसको भी जान लेते हैं। मतदाताओं में जागरूकता आई है। कई बार मतदाता जातीय भावना से ऊपर उठकर मतदान करते हैं और जरूरी नहीं कि वो अपने जाति के व्यक्ति को ही करें। मतदाताओं द्वारा अपने आर्थिक हितों और राजनीतिक दलों को प्राथमिकता दी जाती है। मतदाताओं द्वारा अपने आर्थिक हितों और राजनीतिक दलों को प्राथमिकता दी जाती है। किसी एक संसदीय क्षेत्र में किसी एक जाति के लोगों का बहुमत भी हमें नहीं दिखाई देता है। और देखें तो मतदाताओं द्वारा विभिन्न आधारों पर मतदान किया जाता है, ना सिर्फ एक आधार की जाति के आधार पर जो है मत किया जाए। भारत में किस तरह अभी तक जातिगत असमानताएं जारी हैं, सीधा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि भारत में किस तरह अभी भी जातिगत असमानताएं विद्यमान हैं या जारी हैं, इसको भी जान लेते हैं। तो आज भी हमारे देश में, आज भी हमारे देश में कुछ जातियों के साथ अछूतों जैसा व्यवहार किया जाता है, ठीक है। आज भी अधिकतर लोग अपनी जाति या कबीले में ही विवाह करते हैं और कुछ जातियां अधिक उन्नत हैं तो कुछ खास जातियां अत्यधिक पिछड़ी हुई भी हैं और कुछ जातियों का जो है अभी भी हमें शोषण देखने को मिलता है।
और आखिरी पॉइंट है इसमें कि चुनाव अथवा मंत्रिमंडल के गठन में जातीय समीकरण को भी ध्यान में रखा जाता है। तो आज का जो सेशन है 15 मिनट के क्विक रिवीजन का, वो यहीं पर खत्म होता है। ये चैप्टर बहुत अच्छे से तीन पार्ट में पढ़ाया गया, उसके बाद इसके NCERT solutions, multiple choice question, most important question और वन शॉट रिवीजन भी पढ़ाया गया है, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वहां से जाके आप बहुत अच्छे से इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं। और इस 15 मिनट के क्विक रिवीजन में वो सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं आपको जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप सिर्फ 15 मिनट के भरोसे बैठे रहें। ये 15 मिनट का क्विक रिवीजन आपको कब काम में आएगा? ये 15 मिनट का क्विक रिवीजन तब काम में आएगा जब सारी चीज़ें आपको पता हो, जब सारा चैप्टर विद सॉल्यूशन आपने पढ़ा हो। ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो <clears throat> अब आपको क्या करना है, अगर आप हमारे डेली के लाइव सेशन और रिकॉर्डेड सेशन से जुड़ना चाहते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको मैग्नेट ब्रेन्स की यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन पर मिल जाएंगी। इसके अलावा ई बुक्स और ई नोट्स भी चाहते हैं तो उनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां से आप अवेल कर सकते हैं। और CBSE English medium, CBSE Hindi medium जैसे कोर्सेज, टॉप कोर्सेज और तीन state board, UP board, Bihar board और mb बोर्ड, इसके अलावा स्पोकन इंग्लिश, सीवीटी, एनटीएस और ओलंपियाड जैसे कोर्सेज एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पर हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ एकदम मुफ्त में, एकदम फ्री में उपलब्ध कराए जाते हैं। जी हाँ, और मैग्नेट ब्रेन्स यूट्यूब के अलावा अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी अवेलेबल है, जैसे कि Facebook, Instagram, Twitter and Telegram. तो आज के सेशन को आप सभी को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और चैनल से जुड़ी सारी अपडेट को जानने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। तो हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए, पढ़ते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.